हेई गाईज तो इस वीडियो में हम ऐसा अमेजिंग ब्यूटिफुल रियलिस्टिक पेंटिंग करने वाले हैं और वो भी बेलकुल दस रुपे के कलर के साथ तो दोस्तो मैं हूगोविंद और आप देख रहे हैं चित्रफो में आर्ट अकेडमी तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो यहाँ पर मैंने 20 रूपीज वाला कलर पर्चेस किया है जिसमें से मैंने 6 कलर का जो पैनल है वही यूज किया है जो कि 10 रूपेज का आता है मैंने यहाँ पर 6 नमर का रौंड ब्रस यूज किया है और पेपर में बिस्ट्रो का A4 साइज वाला पेपर यूज किया है तो यहाँ पर Apple में color करने के लिए मैंने यहाँ पर क्या किया है कि सबसे पहले red लगाया है और उसमें थोड़ा सा black मिलाके उसमें Apple का shade create किया है यह वीडियो काफी लंबा होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में step by step बताया है कि आप coloring कैसे apply करेंगे वीडियो को like कर देना प्लीज और comment में बताना वीडियो आपको कैसा लगा subscribe कर देना अगर आप channel पे नए हैं और उसके बाद brush को अच्छी तरह से wash करके और फिर fabric या tissue paper से उसको अच्छे से wipe करके और फिर हम shade और red को mix करेंगे अब उसके बाद highlight जहां है वहां पे हम red में थोड़ा सा white में लाएंगे और highlight के area में उसे हम apply करेंगे ध्यान रहे है पानी ज्यादा नहीं लेना है ने तो फिर paper जो है वो खराब हो जाता है और जहां mix करना है suppose कि अगर highlight के जगह पे और जो mid tone है यानि red color जो है वहां पे उसको mix करना है तो red के area पे हम red और ले लेंगे और mix करेंगे फिर white ले लेंगे फिर वहां से mix करेंगे हर जह तो जह हो कि अख़ANG जह हैंनगेimiento करेंगे पेप्स कर वेजाद है को घूंद्षन जह करेंगें को थे और जहीं तो critically है, को तो पिर के थे नहीं Driver और अंदर वाले पार्ट में थोड़ा सा येलो लगा देंगे जिसे नैचुरिली एपल में होता है और फिर इसे हम ब्रश को वाइप करके मिक्स कर देंगे या पर थोड़ा सा रेड भी मिक्स करेंगे इसमें सबस्टर्स झाले ब्र sophाची घज कर दिसे चैनल को वाइप इसांद करदेंहुरिया पर ला मेंचे इसा सा, दे डर भी मिक्स कर दाले ब्र कर को दोड़ा रेक पार्बस फससके से रहटूशणट बाइप है इसम इसनाद भी मिक्षब कर अदोंबान अब उसके बाद यहाँ पर red में थोड़ा सा black मिलागे यानि कि हलका सा उसका dark tone बनाके हम यहाँ पर apple का जो texture होता है उस texture को apply करेंगे जैसे जैसे dimension गया है apple का उसके according हम brush का stroke चलाएंगे कर परापS बापS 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 बार ठेचराश बार इंच को फिर एका जाड़ के प्रापS बापS बाद प्रीघ जिए C बाज रख ड़ उसके बाऴर के आप है जाया है और यहां पर एक इंपॉर्टन चीज कि हमने जो टेक्शर अपलाई किया है तो सबसे पहले हमने एपल में उसका जो डामेंशन है लाइट एंड शेट करेंट करके उसके बाद ही उसमें टेक्शर अपलाई किया है ध्यान रहे स्ट्रॉक एकदम डामेंशन के एक ओडिंग ही इसके बाद मैंने यहां पर ब्राउन कलर का थोड़ा सा यूज किया है जो एपल का स्टिक है उसमें अपलाई करने के लिए यहां पर अगर आपके पास ब्राउन नहीं है तो आप यहां पर रेड येलो और ब्लैक को मिक्स करके ब्राउन बना सकते हैं अब यहां इस फ्रूट में भी हम वैसे ही लाइटन शेट करेंगे ग्रीन का थोड़ा डाक शेट मना लिया ग्रीन में थोड़ा से यलो मिक्स कर लिया ताकि उसका मिट टोन बन जाए और उसमें थोड़ा से ब्लैक मिक्स कर लिया ताकि उसका डाक टोन बन जाए और फिर ज तो वीडियो का स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं तो वीडियो का स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं तो वीडियो का स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं तो वीडियो का स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं तो येख सकते हैं बच्पित। बत्र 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 बंग कि एंग जब कर दो और दो दो पार झाल इंनाएब जात्राइब नाएब प्राइब कि अवाप harएं, मैं प्राइब को वज एब एफ टेम हो याइब में तरह पर पर येल्लो में रेड मिक्स करके तोड़ा औरेंज मेना लिया है और फिर औरेंज का जो अंदर का जो स्ट्रॉक है वो बिलकुछ सीदा सीदा स्ट्रॉक लगाएंगे और थोड़ा सा डार्क थोड़ा सा लाइट कहीं कहीं दिखने देना है ताकि उसका टेक्शर नज़र आए अज़ बिल्सी संद्रॉक लगाएंगे और फिर दोड़ाएंगे और एैन उन्याना खवांगे प्क्रिष्ट अंदिखने देन आर्क लगाएंगे कर दोला कर दोला जब बैप्साट कर रहुंत प्रूट के पैंटिंग कंप्लिट हो गया तो इसके बाद हम जो सर्फेस है उसमें हम कलर करेंगे ब्लैक में वाइट मिला के थोड़ा सा ग्रेश और थोड़ा सा ब्राउनिश बना देंगे और उसके बाद थोड़ा सा उसी कलर में ब्लैक मिला के हम यहां पर शेड करेंगे जो शेडो गिर रहा है ना फ्रूट का वह हम शेड थोड़ा सा क्रेड करेंगे और फिर उसको सर्फेस में तोड़ा थोड़ा मर्च कर देए क्झार ना खबड़ा थोड़ा ना ची लाग करेंगे उस्टा इंट रहो छोड़ाद कर दो क्झार शबड़ाद करेंगे तो वहयू पर घ्यूम्हार ।बुच्च्च कि को सबता है जके सब्सक्राइब डिर प्रणाएब खास्वाब जाना अबने सकते हैं वे खिता है भान वे खिता है और फाइनली बैक्डाउंड जो है आप चाहे तो वाइड भी रख सकते हैं लेकिन यहां पे ब्लैक में ने दिया कि थोड़ा सा उब्जेक्ट जो है वो और उभर के आ जाए और फाइनली लास्ट में हम जहां हमें जरुरत है वहां पे हाइलाइट देंगे अजर थाई टू पूच्छ पाइनली लाइनली लाइनली लास्ट पटो में भी रख ब दिल ौन पेड़्ास्ट जसे जब्सेंगे तो आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजेगा बेल बटन जरूर दबा दीजेगा ताकि हमारा जो ऐसे ही अमेजिंग पेंटिंग का टूटिरियल वीडियो आने वाला होगा उसको नोटिफिकेसन आपको सबसे पहले मिलेगा तेंक यू सो मुच फर वाचिंग दिस वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नहीं टोपे के साथ तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिंग बाबाई